गुड मॉर्निंग, यह है intraday idea morning update, जिसमें आपको आज के लिए मार्केट का डायरेक्शन बताया जाएगा। एक बार डिस्क्लेमर जरूर रीड करें। आज सभी की निगाहें आरबीआई गवर्नर शक्तिकांत दास पर होंगी, जब वह महत्वपूर्ण मोनेटरी पॉलिसी की समीक्षा के परिणाम का खुलासा करेंगे, जो इस वित्तीय वर्ष के लिए अंतिम होगा। कई विशेषज्ञों का मानना है कि एम पी सी प्रमुख नीतिगत दर में पच्चीस आधार अंकों की बढ़ोतरी करेगी, जबकि एस बी आई के अर्थशास्त्रियों का कहना है कि केंद्रीय बैंक समायोजन की वापसी के मौजूदा रुख को बनाए रखते हुए विराम का बटन दबा सकता है। तो आइए देख लेते हैं आज के लिए कैसा रहेगा पूरे दिन का मार्केट सेटअप। सात बजे की क्लोजिंग के हिसाब से sgx nifty trade कर रहा ग्रीन चौहत्तर पॉइंट सत्रह हजार आठ सौ के लेवल पे, जिसका सेगमेंट है कि अपना इंडियन मार्केट हरे निशान में ओपन होने की संभावना है। आज आरबीआई मीटिंग है, तो आप पहले दस से पंद्रह मिनट्स मार्केट सेटल होने दे, उसके बाद पोजीशन बनाएं। वॉल स्ट्रीट में तेजी, लेकिन व्यापार अस्थिर है क्योंकि निवेशक जेरोम पॉवेल की कमेंट को डाइजेस्ट करते हैं। जेरोम पॉवेल को उम्मीद है कि दो हज़ार तेईस इन्फ्लेशन में महत्वपूर्ण गिरावट का वर्ष होगा, लेकिन यह आंकड़ा अगले साल अधिकारियों के दो प्रतिशत लक्ष्य के करीब ही आएगा, जिस वजह से आज क्लोज हुए major global market green positive. Nasdaq close हुआ पॉजिटिव दो सौ छब्बीस पॉइंट बारह हजार एक सौ तेरह के लेवल पे और डोव जोन्स भी अच्छी तेजी के साथ क्लोज हुआ चौंतीस हजार एक सौ छप्पन के लेवल पे। प्रीवियस ट्रेडिंग सेशन में बी एस ई सेंसेक्स दो सौ बीस अंक गिरकर साठ हजार दो सौ छियासी पर आ गया, जबकि निफ्टी पचास तैंतालीस अंक गिरकर सत्रह हजार सात सौ इक्कीस अंक पर आ गया। निफ्टी इंडेक्स को सत्रह हजार आठ सौ से सत्रह हजार आठ सौ पचास जोन के आसपास मजेर रेजिस्टेंस का सामना करना पड़ रहा है, जहां ज्यादा कॉल राइटिंग दिख रही है। एंड निचले सिरे पर सपोर्ट सत्रह हजार छह सौ के स्तर पर है और यदि इसका ब्रेक डाउन होता है तो सत्रह हजार चार सौ पचास से सत्रह हजार चार सौ के लेवल तक निफ्टी फिसल सकता है। अब है निफ्टी कॉन्ट्रैक्ट की नाइन्थ फरवरी वीकली एक्सपायरी। निफ्टी के ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट फरवरी नाइन्थ के हिसाब से कॉल साइड सत्रह हजार आठ सौ कॉल ऑप्शन में इंक्रीज हुआ हाई ओपन इंटरेस्ट और वही पुट साइड सत्रह हजार छह सौ पुट ऑप्शन में इंक्रीज हुआ हाई ओपन इंटरेस्ट। तो इस डेटा के हिसाब से निफ्टी का रेंज अब है इमीडिएट सपोर्ट लेवल सत्रह हजार छह सौ एंड इमीडिएट रेजिस्टेंस लेवल सत्रह हजार आठ सौ तक। यस्टरडे आरबीआई की नीति से पहले bank nifty इंडेक्स एक रेंज में ट्रेड करना जारी रखता है, जिसमें इकतालीस हजार एक सपोर्ट है और बयालीस हजार एक रेजिस्टेंस है। ट्रेंडिंग मूव्स के लिए इंडेक्स को निर्णायक रूप से दोनों तरफ इस रेंज को तोड़ने की जरूरत है। यस्टरडे बैंक निफ्टी भी डाउन ओपनिंग के बाद शुरुआती ट्रेड में स्लिप हुआ चार हजार पंचानवे के लेवल तक, लेकिन ये इस लेवल से करीब पाँच सौ पॉइंट की थोड़ी रिकवरी दिखाया और पॉजिटिव जीरो पॉइंट सत्तावन परसेंट की बढ़त के बाद क्लोज हुआ इकतालीस हजार चार सौ नब्बे के लेवल पे। अब है बैंक निफ्टी कॉन्ट्रैक्ट की नाइन्थ फरवरी वीकली एक्सपायरी। बैंक निफ्टी के ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट फरवरी नाइन्थ के हिसाब से कॉल साइड बयालीस हजार कॉल ऑप्शन में इंक्रीज हुआ हाई ओपन इंटरेस्ट और वही पुट साइड इकतालीस हजार पुट ऑप्शन में इंक्रीज हुआ हाई ओपन इंटरेस्ट। तो इस डेटा के हिसाब से बैंक निफ्टी का रेंज अब है इमीडिएट सपोर्ट इकतालीस हजार एंड इमीडिएट रेजिस्टेंस बयालीस हजार तक।
यस्टरडे को कैश सेगमेंट में F I I net seller थे दो हज़ार पाँच सौ साठ crore and D I I net buyers थे छह सौ उनतालीस करोड़। यस्टरडे इंडिया विक्स तीन पॉइंट आठ परसेंट लुढ़का और अब आ गया है चौदह पॉइंट एक तीन पे। यस्टरडे को इन स्टॉक्स के आए नतीजे, जिसमें पहला भारती एयरटेल। भारती एयरटेल भारत की दूसरी सबसे बड़ी टेलीकॉम कंपनी भारती एयरटेल ने दिसंबर दो हज़ार बाईस को समाप्त तिमाही के लिए कंसोलिडेट नेट प्रॉफिट में एक हज़ार पाँच सौ अट्ठासी करोड़ रुपए में इक्यानवे प्रतिशत की वृद्धि दर्ज की, जो एक साल पहले आठ सौ तीस करोड़ रुपए थी। वर्ष के दौरान मजबूत चार जी ग्राहक परिवर्धन के साथ बेहतर प्राप्ति में मदद मिली। दूसरा अडानी ग्रीन। अडानी ग्रीन एनर्जी ने सात फरवरी को कहा कि इकतीस दिसंबर दो हज़ार बाईस को समाप्त तिमाही के लिए कंसोलिडेट नेट प्रॉफिट एक सौ दस प्रतिशत बढ़कर एक सौ तीन करोड़ रुपए हो गया, जो कि एक साल पहले की अवधि में उनचास करोड़ रुपए था। तीसरा हीरो मोटोकॉर्प। हीरो मोटोकॉर्प ने सात फरवरी को दिसंबर दो हज़ार बाईस को समाप्त तिमाही के लिए सात सौ ग्यारह करोड़ रुपए का स्टैंडअलोन शुद्ध लाभ दर्ज किया, जो एक साल पहले छह सौ छियासी करोड़ रुपए से तीन दशमलव छह प्रतिशत अधिक था। लास्ट अंबुजा सीमेंट्स। सात फरवरी को अंबुजा सीमेंट्स ने स्थिर ऑपरेटिंग मार्जिन और उच्च अन्य आय के साथ दिसंबर वित्त वर्ष दो हज़ार तेईस को समाप्त तिमाही के लिए तीन सौ उनहत्तर करोड़ रुपए के स्टैंडअलोन लाभ में छियालीस प्रतिशत की भारी वृद्धि दर्ज की। सभी मामलों में विश्लेषकों की अपेक्षाओं को मात दी। आज इन स्टॉक्स के आ सकते हैं नतीजे। Cummins India, Escorts, Piramal Enterprises, Front and Shree Cements. आज नेशनल स्टॉक एक्सचेंज में Ambuja cement future option security में रहेगा बैन। इंट्राडे स्टॉक्स का video pin comment and description में दिया है, आप देख सकते हैं। प्लीज वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching video. Happy trading.